हाई फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे हुन्जा टी हुन्जा के लोग इसे ज़रूर से पीते हैं क्योंकि ये टी हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी होती है आज हम इस टी के आपको बेनिफिट्स बताएंगे कि हुन्जा टी पीने से हमारा वेट लॉस होता है इमिनिटी स्ट्रॉंग होती है ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है और हमारे हीमेगलोवीन को भी बढ़ाता है लेकिन मैं आपको जो बता नहीं हो इससे भी ज़्यादा इसके बेनिफिट्स होते हैं अगर आप चाहें तो हुन्जा टी को आप सर्च कर सकते हैं और इसके बेन को बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की जोड़त पड़ा और कैसे बनाया जाता हम आपको बताते हैं यह देखों धी बनाने के लिए दू कप पहले मैंने लिया है ज़से कि ठोड़ी से पुदीन है मेरे पास ड्राइपुदीन था अगर आप पास द्रेश पुदीना है तो तो आप उसे लिएजे क्योंकि वो ज्यादा अच्छा होगा और दो कप के लिए मैंने डाल चीमी लिए है यह देखे इस साइस के मैंने दो लिए है एक छोटी लाइची हरी अधरब और गुड गुड आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं आपको ज्यादा मीठ इस लिए नाट आप अपने टेस्ट के एक अकॉर्डिंग लखेए है अब मैं अधरब को डालची मुऑ और इलाइची को इन तेनों को मैं कूट लेते हूं कि अब इन सब को मैं बहुत ही महीन कर लोंगी इस टी के बारे में आप हो सके तो आप सर्च जरूर करिएगा और आपको इस टी के बेनिफिट्स के बारे में पता चलेगा तब आप इस टी के महतु को समझेंगे अब मैं इन सब चीजों को पाली में मैंने पानी लिया है और इन सब चीजों को मैं इसमें डाल दूँए इसको मैंने हाई फ्लेम पे रग दिया है अब इसमें वाय लाने दीजेए अब इसको हम इसके फ्लेम को हम लो कर देंगे और इसको हम चार से पांच मिनट तक के लिए बॉयल होने देंगे ताकि इसका अरा का जाए तो चलिए फिर इसे हम चार से पांच मिनट तक के लिए बॉयल होने देते है यह देखिए मेरी चाय खौल चुकी है अब हम गैस की फ्लेम को आफ कर देंगे और इसे निकाल लेंगे छाल लेंगे अब इस चाय में एक कप में तीन से चार ड्रॉप्स नीवू कि लेंगे यह दिखिए गाइस हमारी हुनसा टी बनकर रेडी है अब आप भी इसको पीजे और इसके बेनिफिट्स को लीजे तो चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं ओके बबाए